एक तो मुझे यह समझ नहीं आता कि बॉलीवुड वाले कौन सी ऐसी चीज को देखते हैं या फिर कहां से इन सब चीजों को उठाते हैं जो इस तरीके की वो मूवी बना देते हैं। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Jug Jugg Jeeyo मूवी के बारे में। तकरीबन जो इसकी लेंथ है वो दो घंटे के आसपास रखी गई है। जब इस मूवी का ट्रेलर आया था तो इतना कुछ खास पसंद नहीं आया था, लेकिन बावजूद इसके ट्रेलर को ना पसंद करने के बावजूद भी सोचा कि यार इस मूवी को देख लेते हैं। जब गए थिएटर में तो थिएटर वैसे भी खाली ही पड़े थे, कुछ थोड़े बहुत लोग उसके अंदर बैठे हुए थे, मतलब वो भी पता नहीं क्या सोच कर आए थे कि उनको भी रिव्यू करना होगा। मैं तो इसलिए आप पे गया था कि रिव्यू करना है, इसलिए मूवी देख ही लेते हैं। अब यहां पर जब मूवी स्टार्ट होती है तो भैया स्टोरी हमें क्या देखने को मिलती है, एक जो कुकू नाम का एक व्यक्ति है जिसकी शादी होती है, शादी होने के बाद अब वो अपनी वाइफ से तलाक लेना चाहता है, उसकी वाइफ भी तलाक लेना चाहती है, दोनों एक दूसरे से तंग आ चुके हैं। रीजन इसके अंदर क्या दिखाया गया है कि जो कुकू है उसकी वाइफ की जब इन दोनों की जब शादी होती है तो इसकी वाइफ की जॉब लगती है कनाडा में, और अपने पति को लेकर यानी कुकू को लेकर उसकी जो वाइफ है वो कनाडा में शिफ्ट हो जाती है। अब कुकू को वो चीज पसंद नहीं आई, अब पसंद नहीं आई तो भैया उसने बस मन बना लिया कि अब अपनी वाइफ से अलग होते हैं, तलाक ले लेते हैं। क्योंकि अब जिस तरीके की फ्रस्ट्रेशन इसके अंदर दिखाई जाती है, मुझे लगा बहुत ही बड़ी चीज हो गई होगी जिसमें यहां पर फ्रस्ट्रेशन आती है, मियां बीवी के बीच में नोक झोंक या उन, उनके बीच में बात ना होना, कुछ ऐसे चीजें ऐसे मुद्दे हो गए होंगे, लेकिन सिर्फ इस बात को लेकर कि कनाडा आ गए हैं। अरे यार यहां पर आम सोसाइटी में आके पूछो लोग कनाडा जाना चाहते हैं या नहीं जाना चाहते, लोग मर रहे हैं कनाडा जाने के लिए, यहां पर आईलेट्स की तैयारी कर रहे हैं लोग, वो चाह रहे हैं कि हम कनाडा जैसे तैसे पहुंच जाए। ऊपर से पंजाब के ये दिखा रखा है इन्होंने, पंजाब में तो हर कोई कनाडा ही जाना चाहता है, लेकिन यहां पर कनाडा का एक इशू इसमें दिखाया गया है कि भैया वो उसको कनाडा लेकर आ गए इसलिए उसे पसंद नहीं आई है। अब उसके बावजूद इन दोनों के बीच में जो लड़ाई होती है यार, बिना सर पैर की लड़ाई है वो, कोई भी उसमें आपको लॉजिक, कोई भी लॉजिक छोड़ो यार, लॉजिक को मारो गोली, एक होता है ना कि वैलिड पॉइंट तो दिखाओ यार, वो वैलिड पॉइंट भी नहीं है इसके अंदर। और जब कुकू कनाडा से वापस India अपने माता पिता को ये चीज बताने आते हैं कि भैया वो तलाक लेना चाहते हैं, लेकिन इसके पिता इसको सरप्राइज कर देते हैं क्योंकि अब वो अब उसकी मां से तलाक लेना चाहते हैं। अब ये अलग ही बवाल चल रहा है। ठीक है भाई, वो भी मान लिया, कहानी को अपनी इंटरेस्टिंग बनाने के लिए सब चीजें डाल रखी होंगी, लेकिन लास्ट का जो इसके अंदर सीन दिखाया जाता है जिसमें एक तो Varun Dhawan जिस तरीके की परफॉर्मेंस करते हैं यार, वो एक बहुत ज्यादा ओवर एक्टिंग लगती है। एक शादी का माहौल है, उनके उसके माता पिता की एनिवर्सरी है, अब वहां पर वो बड़े चीख चीख के अपने अपने पिता की बेइज्जती कर रहा है, सबके सामने चीख चीख के बोल रहा है कि उसके पिता कैसे हैं। और एक तरफ ऐसा सीन दिखाया जाता है कि वो अपने पिता को चाहता है कि उसकी अपनी मां से वो अलग ना हो, और उस तरीके उस सीन में जब एनिवर्सरी चल रही है वो वहां पर अपने माँ बाप को अलग करना चाह रहा है। अरे क्या कहना चाहते हो यार, खुद अपना माइंड तो क्लियर कर लो ना कि तुम्हारी सोच क्या है, इस तरीके की कहां पर ये सब चीजें देखने को मिलती हैं। और बाद में जब बोलते हैं उसके पिता से, जो वो जा रहा होता है, मतलब जो भी सीन आता है, तो उसके पिता कहते हैं कोई बात नहीं, मैं अपनी अपनी वाइफ को फिर से मना लूंगा। तो Varun Dhawan कहता है हाँ आप मना लेना, आप वापस एक हो जाना। अरे भाई तूने अलग ही क्यों किया था? ये सब चीजें तो आराम से एक कमरे में बैठ के हो सकती थी, इतना हौला काटने की क्या जरूरत थी? ये सारा जो ड्रामा हमें देखने को मिलता है एक हाई क्लास सोसाइटी को दिखाते हैं। यार मुझे तो नहीं लगता उनके अंदर भी ऐसा होता होगा, पता नहीं है कौन सी समाज को ऐसे चीजें देखते हैं कि ये सब हमें दिखा रहे होते हैं। एक परसेंट भी आप किसी भी कैरेक्टर से कनेक्ट नहीं हो पाओगे। यार लगेगा ही नहीं कि ये अपने यहां पर India की एक ऐसी कोई मूवी दिखाई गई है, बस हिंदी बोल रखी है, उसके अलावा ये भंगड़ा पा रखा है, पंजाबी बोल रखी है, दारू चल रही है, इसके अलावा लगेगा भाई यहाँ ये सब चीजें दिखा दो कि India की ही हो जाएंगी वो। नहीं भाई बिल्कुल भी नहीं, आप इस मूवी से कहीं पर भी कनेक्ट नहीं हो पाओगे। हाँ मूवी में कुछ एक जगह ऐसी हैं कि जहां पर आपको डायलॉग जो भी सुनाई देते हैं उसमें हंसी आ जाती है, लेकिन उन डायलॉग के बाद आपके सर में दर्द भी हो जाता है। अगर आपने गलती से भी लॉजिक इस मूवी के अंदर लगा लिया, लॉजिक मतलब कि आपने कोई भी वैलिड पॉइंट ढूंढने की कोशिश भी की कि यार ये सब चीजें हो क्यों रही हैं, इसका रीजन क्या है, ये लड़ क्यों रहे हैं, अगर आपने ये दिमाग लगाने की थोड़ी सी भी गलती कर ली तो सच में आपका पूरा दिन खराब होने वाला है, सर में दर्द ही रहेगा। इसमें गीता सैनी जो कैरेक्टर है जिसको प्ले किया Neetu Singh, उनका एक डायलॉग या फिर कहीं एक सीन आता है जिसके अंदर वो अपने अंदर की पीड़ा को बता रही होती है। वो कहती है कि देखो जब मेरी शादी हुई थी भीम सैनी जिसको प्ले किया Anil Kapoor जी ने, तो यहां पर जब इनके साथ मेरी शादी हुई थी तो मैं पति पत्नी, हम दोनों पति पत्नी बन के रह ही नहीं पाए, कुछ टाइम बच्चे हो गए, बच्चे बन गए, बच्चे होने के बाद हम माँ बाप बन गए, हमने कभी पति पत्नी बन के लाइफ जी नहीं। भाई वो बिना पति पत्नी के ही बच्चे हो गए होंगे, वो दो बड़े बड़े बच्चे हो गए, अब उनकी शादियां हो रही हैं, इन्होंने पति पत्नी बन के कभी लाइफ ही नहीं जी, सिर्फ माँ बाप बन के लाइफ। अरे यार वो सर में दर्द करने वाले वो जिस तरीके के पॉइंट रख रहे हैं यार, उसका कोई सर पैर नहीं है, देखकर गुस्सा आ रहा है यार तुम कहानी चला किस साइड रहे हो। पहले पति तलाक लेना चाहता था, फिर बाद में पत्नी कहती है मैं तलाक लेना चाहती हूँ, अब पति मना कर रहा है। यार कुछ तो क्लियर हो लो ना कि चाहते क्या हो। वो बातें कुछ और हो रही थी, दोगलापन लगता है यार, हिपोक्रेसी, हिपोक्रेसी नजर आती है इस मूवी के अंदर। खैर मुझे तो यार मूवी कहीं से भी इतनी एंटरटेनिंग नहीं लगी। हाँ थोड़े बहुत डायलॉग सुनकर लगा कि ठीक है यार इसमें हंसी आ रही है, लेकिन कनेक्ट तो हम किसी से भी नहीं हो पाते हैं। गाने इसके अंदर बिना वजह के रखे गए हैं, क्या जरूरत थी इतने इतने गाने रखने की, एक दो गाने ही रख लेते काफी थे, और वो जो भी गाने हैं वो इतने ज्यादा आपको पसंद नहीं आने वाले हैं। अब हाँ सबकी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, एक जो लास्ट के अंदर जो Varun Dhawan जैसे हो अल्लाह काटता है वो उसमें ओवर एक्टिंग लगती है, उसकी कोई जरूरत नहीं थी। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा थ्री आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन ओपन है, अपने मतलब विचार रख देना। और जिन्होंने नहीं देखे तो मैं ये नहीं कहूंगा कि यार आप जाइए देखिए कोई आपका पैसे वसूल हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, पैसे बर्बाद करने वाली एक तरीके की मूवी है, तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं करूंगा। बाकी आपकी अपनी इच्छा है, आपके पैसे हैं, आप जैसे मर्जी खर्च करना चाहें कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।